नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने the MoraL education YouTube channel में। आज हम देखने जा रहे हैं हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। यह प्रश्नोत्तर किसके हैं? मुख्य तत्व के बारे में बताए हैं। मुख्य तत्व के बारे के ये एमसीक्यू हैं, महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। देखते हैं पहला प्रश्न, यह सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है जिसमें हिंदी आती है। हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? जो हिंदी है वो किस भाषा परिवार की भाषा है? भरोपीय है, द्रविड़ है, चीन तिब्बत है या फिर आस्ट्रिक है? तो यह भरोपीय परिवार की भाषा है। भरोपीय परिवार भारत में चार प्रकार के परिवार पाए जाते हैं। सबसे पहला बड़ा परिवार है, सबसे बड़ा है आपका भरोपीय परिवार। भरोपीय परिवार, यह परिवार लगभग तिहत्तर प्रतिशत है, मतलब तिहत्तर प्रतिशत लोग इसमें आते हैं जो भाषा बोलते हैं। दूसरा है आपका द्रविड़ परिवार। द्रविड़ परिवार आपका पच्चीस प्रतिशत। इसके बाद आता है आपका तीसरा, यहीं लिख के बता देते हैं, तीसरा आता है, तीसरा आता है आस्टिक, आस्टिक परिवार, यह है आपका वन पॉइंट थ्री प्रतिशत पर। चौथा है आपका चीन तिब्बत परिवार, चीन और तिब्बत परिवार, यह है आपका जीरो पॉइंट सेवन प्रतिशत इसे बोलते हैं। तो सबसे बड़ा परिवार कौन सा है? भरोपीय परिवार। और हिंदी किस परिवार की है? भरोपीय परिवार। इसका ए सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक हम देखते हैं दूसरा, भारत में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? भारत में सबसे ज़्यादा भाषा कौन सी बोलते हैं? तो ये तो हमें पता है हिंदी, क्योंकि हिंदी भरोपीय की है, वो सेवेंटी थ्री प्रतिशत पर बोली जाती है, ये सबसे ज़्यादा बोली जाती है। इसके बाद तीसरा प्रश्न देखते हैं, हिंदी भाषा का जन्म हुआ, हिंदी भाषा का जन्म कहाँ से हुआ? अपभ्रंश से हुआ है, लौकिक संस्कृत से हुआ है, पाली प्राकृत से हुआ है या फिर वैदिक संस्कृत से हुआ है? तो अपभ्रंश का अपन क्रम देखते हैं। सबसे पहले है आपकी संस्कृत, संस्कृत के बाद आती है आपकी पाली, संस्कृत के बाद किस भाषा का हुआ? पाली का। पाली के बाद आती है प्राकृत भाषा, प्राकृत भाषा, प्राकृत भाषा के बाद आती है अपभ्रंश, अपभ्रंश, अपभ्रंश के बाद आती है अवहट्ट, अवहट्ट भाषा। इसके बाद फिर आती है प्राचीन भाषा, प्राचीन भाषा और फिर आपकी प्रारंभिक भाषा, प्रारंभिक भाषा। तो ये आपका क्रम है। सबसे पहले संस्कृत, संस्कृत से फिर बनी पाली, पाली से प्राकृत, प्राकृत से अपभ्रंश, अपभ्रंश से अवहट्ट, अवहट्ट से फिर आपकी प्राचीन और प्राचीन से फिर आपकी प्रारंभिक भाषा जो अपन बोली जाती है। तो ये पूछ रहा है हिंदी भाषा का जन्म कहाँ से हुआ है? तो इसमें दिया है आपका अपभ्रंश, क्योंकि हिंदी भाषा अपभ्रंश। इससे पहले अगर ये प्राकृतिक पूछते हैं, ये पूरा क्रम याद कर लीजिए, संस्कृत है, पाली है, प्राकृत है, अपभ्रंश है, अवहट्ट है और प्राचीन भाषा है, प्राचीन हिंदी भाषा और आरंभिक भाषा। अब ये किसी प्रकार से पूछ सकते हैं, अपन इसका जवाब दे देंगे। तो सबसे क्या हुआ? अपभ्रंश। आगे देखते हैं।
प्रश्न क्रमांक चौथा है, निम्नलिखित में से कौन सी बोली एवं भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? निम्नलिखित में से कौन सी बोली और भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती, ये हिंदी में नहीं आती, कौन सी है? कन्नौजी है, ठीक है, बांगरू है, अवधी है या तेलुगु? तो ये तेलुगु नहीं आती है, आपका डी आंसर सही हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक पांच देखते हैं, हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? सबसे अधिक किस रूप में प्रसिद्ध है ब्रज भाषा? ब्रज भाषा किस रूप में? ब्रज भाषा का क्या है, इसमें साहित्य लिखे गए हैं, साहित्य लिखे गए हैं, तो इसीलिए यह काव्यात्मक भाषा के रूप में अधिक प्रसिद्ध है। राजभाषा, राजभाषा नहीं हो सकती क्योंकि अपनी राजभाषा हिंदी है। क्या है अपनी राजभाषा हिंदी है। राष्ट्रभाषा कोई नहीं है क्योंकि अपनी राष्ट्र की कोई भाषा नहीं है, हिंदी और इंग्लिश में काम होता है, तो ये राज्य की भाषा है, राष्ट्रभाषा अपनी नहीं है, तो इसे अपन क्रॉस कर देंगे। इसके बाद तकनीकी भाषा, तकनीकी भाषा कंप्यूटर वगैरह में जो इस्तेमाल होती है उसे तकनीकी भाषा कहते हैं, तो अपनी तकनीकी भाषा नहीं है। ब्रज भाषा के बारे में बात कर रहे हैं तो काव्यात्मक भाषा है क्योंकि इसमें साहित्य लिखे हैं, तो काव्य लिखे हैं, तो काव्यात्मक भाषा है। इन ऑप्शन के आधार पर हम देखते हैं। आगे चलते हैं प्रश्न क्रमांक छः, छह प्रश्न क्रमांक, भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? किस वर्ग में रखेंगे? ऊपर हमने समझाया राजभाषा, राजभाषा यानी जो राज्य की भाषा है, राष्ट्रभाषा यानी जो पूरे देश की एक भाषा निश्चित होती है कि हमारे देश की यह भाषा है, तो उसे राष्ट्रभाषा कहते हैं। फिर परिभाषाएं और तकनीकी भाषा, तकनीकी भाषा में हमने समझाया, तो हिंदी को आप किस में रखेंगे? राजभाषा में रखेंगे। ये कामकाज की भाषा है और लेकिन ये राष्ट्रभाषा नहीं है। राष्ट्रभाषा कोई भी देश किसी भाषा को जब राष्ट्रभाषा घोषित करता है तभी वह राष्ट्रभाषा कहलाती है। जैसे भारत कर दे कि हमारा राष्ट्रभाषा हिंदी है तो इसे राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया जाएगा, नहीं ये राजभाषा के रूप में आएगी, तो इसका ए सही हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक नेक्स्ट है, ढूंढाड़ी बोली है। जो ढूंढाड़ी बोली है आपकी किसकी है? पश्चिमी राजस्थान की है, पूर्वी राजस्थान की है, दक्षिणी राजस्थान की है या फिर उत्तरी राजस्थान की है? तो आपकी ढूंढाड़ी है आपकी पूर्वी राजस्थान की। पूर्वी राजस्थान यानी बी आपका, क्योंकि क्या है आपका, यदि हम इसको थोड़ा सा देखें तो आपका देखें पूर्वी राजस्थान, राजस्थान, इसके बाद आपका पश्चिमी राजस्थान, थोड़ी हम और समझने की कोशिश कर रहे हैं, पश्चिमी राजस्थान, इसके बाद आपका उत्तरी, उत्तरी राजस्थान, राजस्थान और फिर आपका दक्षिणी राजस्थान, राजस्थान, ठीक है। तो आपकी जो ढूंढाड़ी है ये आपकी पूर्वी राजस्थान की भाषा है। कौन सी है? पूर्वी राजस्थान की भाषा है। इसके बाद यदि हम देखते हैं पश्चिमी राजस्थान, पश्चिमी राजस्थान की आपकी मारवाड़ी, सॉरी मारवाड़ी, पश्चिमी राजस्थान की कौन सी कहलाएगी? मारवाड़ी। अपन याद कर लेंगे, पूर्वी राजस्थान की ढूंढाड़ी, पश्चिमी राजस्थान की मारवाड़ी, उत्तरी राजस्थान की आपकी है मेवाती, मेवाती, और दक्षिणी राजस्थान की है आपकी मालवी। तो इस प्रकार से एक दूसरे से लिंक करके हम समझेंगे। पूर्वी राजस्थान एक बार और देखते हैं, ढूंढाड़ी, पश्चिमी राजस्थान मारवाड़ी, उत्तरी राजस्थान मेवाती, दक्षिणी राजस्थान आपका मालवी। ये आपका बी इसका सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक नेक्स्ट आठवां है, ब्रजबुली नाम से जानी जाती है। ब्रजबुली नाम से क्या जानी जाती है? पंजाबी, मराठी, गुजराती या पुरानी बांग्ला? तो ब्रजबुली नाम से जानी जाती है पुरानी बांग्ला। तो डी इसका सही आंसर। प्रश्न क्रमांक नौ देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो सभी को पता है, जो आपकी ये लिखावट है अपन अभी देख रहे हैं, इसे देवनागरी लिपि कहते हैं। तो कौन सी भाषा आपकी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? अब इसमें हिंदी नहीं है, हिंदी नहीं है, हिंदी होती तो अपन हाल और आंसर कर देते कि अपनी हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, अपन ने याद किया है। लेकिन अब इन्होंने क्या पूछा है? गुजराती, उड़िया, मराठी या फिर सिंधी। तो आपको थोड़ा सा अलग हो गया ये, इसकी देवनागरी लिपि में मराठी लिखी जाती है। सी सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक दस देखते हैं, किसी मनुष्य के दो बेटे थे। हे माता लोहारा ने अपनी पिता से कहा, दादा मेरे हिस्से में जो कुछ भी संपत्ति हो वह मुझे दे दो। यह श्लोक हिंदी की किस बोली में है? आगे हम एक आध वीडियो में आपको ये बोलियों के वाक्य देखेंगे, समझाएंगे आप। तो ये किस आपकी बोली में है? भोजपुरी में है, कन्नौजी में है, अवधी में है या खड़ी बोली में है? तो ये दादा मेरे हिस्से की जो भी संपत्ति हो वह मुझे दे दो, ये कौन सी में है? अवधी भाषा में। कौन सी भाषा में? अवधी भाषा में। एक दिन अवधी है, कन्नौजी है, भोजपुरी है, एक वाक्य लिख के हम पूरा समझा देंगे। तो आप इसका सी आंसर सही हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक ग्यारह देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संस्कृत भाषा की अपभ्रंश भाषा है? खड़ी बोली है, ब्रज भाषा है, अवधी है या फिर पाली है? हमने आपको पहले बताया था कि हम जो सबसे पहले है आपकी संस्कृत, इसे हम बार बार देखेंगे तो याद हो जाएगी। संस्कृत के बाद है आपकी पाली। तो ये आपका आंसर यही हो गया। संस्कृत भाषा की कौन सी भाषा अपभ्रंश है? तो ये आपकी पाली है, पाली हो गई। संस्कृत के बाद आपकी पाली आ गई। इसके बाद है आपकी प्राकृत, प्राकृत के बाद है आपकी अपभ्रंश, अपभ्रंश के बाद है आपकी अवहट्ट, अब हट, अवहट्ट के बाद है आपकी प्राकृत, प्राचीन हिंदी, प्राचीन हिंदी और फिर आपकी क्या है? प्रारंभिक हिंदी या आधुनिक हिंदी, प्रारंभिक हिंदी। तो यह आपका क्रम रहा। तो इस क्वेश्चन का आंसर तो हो गया संस्कृत भाषा पाली, संस्कृत के बाद आपका पाली है। प्रश्न इसका डी सही हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक बारह देखते हैं, अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि से हुआ है? भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि से हुआ है? ठीक है ना, शारदा लिपि से, खरोष्ठी लिपि से, कुटिल लिपि से या फिर ब्राह्मी लिपि से। तो सभी अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किससे हुआ है? ब्राह्मी लिपि से हुआ है। डी सही आंसर। कौन सी लिपि से हुआ है? ब्राह्मी लिपि से भारत की अधिकतर भाषाओं का विकास हुआ है। प्रश्न तेरह, हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? देखिए ये तो हमने ऊपर ही देख लिया है, गुरुमुखी में, ब्राह्मी में, देवनागरी में या फिर सौराष्ट्री में। तो ये क्या, ये तो सबको पता है, देवनागरी लिपि में हिंदी लिखी जाती है। जो आपकी हिंदी की लिखावट है, जैसे अपन ने ये हा बनाया, फिर ये मात्रा लगाई, फिर ये ना लगाया, फिर दा, फिर ये ई, तो ये बनावट जो है इसकी जो कौन सी है? देवनागरी लिपि है।
इसका सी सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चौदह देखते हैं, वर्तमान हिंदी का प्राचीन रूप है। वर्तमान हिंदी का कौन सा रूप है? पहले मान लीजिए हिंदी चली, अब हिंदी का कौन सा रूप है? तो अवधी है, ब्रजभाषा है, खड़ी बोली है, देवनागरी है। तो ये तो लिपि है, इसे तो आप अलग कर दीजिए, देवनागरी लिपि है, ये अपनी भाषा आ जाती, अवधी, ब्रजभाषा और खड़ी बोली। तो हिंदी का जो रूप है वो खड़ी बोली का है। कौन सा है? खड़ी बोली। तो सी सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न देखते हैं पंद्रह, हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली है। हिंदी छत्तीसगढ़ी बोली है, कौन सी है? पूर्वी है, पश्चिमी है, पहाड़ी है या फिर राजस्थानी है। तो इसके लिए हम थोड़ा सा मैप देखते हैं, एक मिनट हम आपको, सॉरी, हम मैप देखते हैं। ये रहा हमारा मैप। तो क्वेश्चन में पूछा गया था आपका, एक मिनट, ये रहा आपका क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ी बोली है। छत्तीसगढ़ी कौन सी बोली है? पूर्वी हिंदी, पूर्वी हिंदी है, ये सही आंसर। अब हम मैप देखते हैं, तो ये रहा आपका, देखिए मैप के आधार पे ये आपकी एक थोड़ा सा सेट कर लें अपन, तो ये रहा आपका। तो आपकी ये सबसे पहले आपकी गढ़वाली इधर बोली जाती है, खड़ी बोली का एरिया आपका ये है। इसको यदि हम छोट थोड़ा सा छोटा करके देखें तो छोटा करके हम आपको बता पाएंगे कि आपका ये ये आपका भारत का मैप है। सॉरी, थोड़ा सा ये आपका भारत का मैप बनाते हैं तो ये आपका दक्षिणी हिस्सा है। यदि हम नीचे चले जाएं तो आपका ये मध्य प्रदेश के लगभग आ जाता है। तो आप हम मध्य प्रदेश के आसपास आ जाता है, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ आ जाता है, छत्तीसगढ़ का भी इसमें कुछ भाग है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इधर गढ़वाली बोली जाती है ऊपर के हिस्से में, फिर बीच में आपकी खड़ी बोली बोली जाती है। इसके बाद खड़ी बोली के बाद बोली जाती है आपकी खड़ी बोली का हिस्सा ये है। <clears throat> फिर बेंगलुरु या हरियाणी बोली जाती है इस तरफ। अब इस हिसाब से अपन जिले बाद में देख लेंगे। फिर ब्रज बोली, कन्नौजी, इधर बुंदेली, मालवी, ठीक है ना, जयपुरी, मेवाती, हरियाणवी, मारवाड़ी, अवधी, अवधी के बाद है बघेली, भोजपुरी, मैथिली, मेहरी और छत्तीसगढ़ी। ये बोलियां आपकी मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश के आसपास थोड़े बहुत, जैसे मान लीजिए मध्य प्रदेश है तो थोड़ी उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में ऐसा हो जाता है, लेकिन ये लगभग मध्य प्रदेश का मैप है, आप ये समझिए। तो इस बोलियों के आधार पे अपने चचा पता चल जाता है कि ऊपर के जिलों में गढ़वाली बोली जाती है, फिर जो बीच के जिले हैं इसमें आपकी खड़ी बोली, ब्रजभाषा उससे नीचे, फिर कन्नौजी, बुंदेली, ठीक है, फिर थोड़े अपन इधर आते हैं तो अवधी, बघेली, भोजपुरी, मैथिली, मगही और छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ तरफ छत्तीसगढ़ी बोली जाती है, मालवी, जयपुरी, मेवाती, हरियाणवी, बेंगलुरु और मारवाड़ी। तो ये आपका बोलियों का क्रम रहा। इससे थोड़ा सा आपको अंदाज होगा हो गया। तो छत्तीसगढ़ी बोली किसकी है? पूर्वी हिंदी है आपकी। आगे हम चलते हैं, प्रश्न क्रमांक सोलह है, क्या है? एक दूसरे क्वेश्चन से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे कोई ये क्वेश्चन पूछा जाता है उससे लगभग जो जानकारी दूसरे क्वेश्चन से यदि जोड़ेंगे तो अपना रिवाइज होता है और दूसरे क्वेश्चन का याद भी रहता है। आगे देखते हैं प्रश्न क्रमांक सोलह, निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है, तो किसकी नहीं है? बुंदेली है, ब्रजभाषा है आपकी, ब्रजभाषा के बाद ठीक है इसमें यदि हम थोड़ा सा और समझें इसके नक्शे के साथ साथ, तो छत्तीसगढ़ी बोली पूर्वी भाषा की है। तो पूर्वी भाषा में कौन कौन सी आती हैं, ये हमें याद आ गया थोड़ा सा। पूर्वी हिंदी, पूर्वी हिंदी में कौन कौन सी आती हैं, यदि हम इसको देखें, इसमें आती है अवधी, अवधी, अवधी के बाद आपका बघेली, और बघेली के बाद आपका छत्तीसगढ़ी। क्या है? छत्तीसगढ़ी। क्योंकि हमने जो मैप में देखा था, आप देखिए इस तरफ की जो भाषा है, ठीक है ना, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, ये पूर्वी हिंदी में आती हैं। ये हमने आपको बता दिया। पूर्वी हिंदी में अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी आती हैं, तो छत्तीसगढ़ी बोली पूर्वी हिंदी की कहलाएगी। देखते हैं हम अगला प्रश्न जिस पे अपन देख रहे थे, निम्नलिखित में से कौन सा पश्चिमी हिंदी में बोली नहीं जाती? जो आपकी कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है, पश्चिमी हिंदी की नहीं है, बुंदेली, ब्रजभाषा, कन्नौजी या फिर बघेली। तो हमने आपको अभी बताया कि आपकी अवधी, अवधी के बाद आपकी बघेली और बघेली के बाद आपकी छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ी। तो ये भाषा आपकी पूर्वी हिंदी में, किसमें है? पूर्वी हिंदी की भाषा है, पूर्वी हिंदी की है। लेकिन ये पूछ रहा है पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है, तो आपकी बघेली सही हो जाएगी, क्योंकि ये तो पूर्वी हिंदी की है। प्रश्न क्रमांक नेक्स्ट देखते हैं सत्रह, भार, भारतीय संविधान में किन अनुच्छेद में राजभाषा संबंधी प्रावधान का उल्लेख है? राजभाषा संबंधी प्रावधान का उल्लेख किसमें है? तो आपके 343 से 351 में राजभाषा संबंधी प्रावधान का उल्लेख है भारतीय संविधान में, ये भी आपको याद रखना है। प्रश्न क्रमांक 18 है, दक्षिणी भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ है? जो दक्षिणी भारत की हिंदी प्रचार सभा है उसका मुख्यालय हैदराबाद में है, बेंगलोर में है, चेन्नई में है या फिर मद्रास में है, सॉरी मैसूर में है। तो आपका ये है आपका चेन्नई में। सी सही आंसर हो जाएगा 18 का, सी सही आंसर है। दक्षिणी भारतीय हिंदी भाषा का जो प्रचार का मुख्यालय है वो है आपका चेन्नई। प्रश्न क्रमांक अगला देखते हैं 19, हिंदी भाषा के विकास का सही अनुक्रम कौन सा है? हमने आपको पहले ही बताया, फिर बताते हैं। सबसे पहले संस्कृत, संस्कृत के बाद आती है आपकी पाली, ये आपको आज याद ही हो जाएगा। पाली के बाद प्राकृत, प्राकृत के बाद अपन ने इसे चार पांच बार लिख दिया है, ये आपको याद हो जाएगा। अपभ्रंश, अपभ्रंश के बाद आया अवहट्ट, अवहट्ट, अवहट्ट के बाद है आपका प्राचीन हिंदी, प्राचीन हिंदी और फिर आपकी प्रारंभिक हिंदी या आपकी आधुनिक हिंदी, प्रारंभिक हिंदी। तो ये पूछ रहे हैं हिंदी भाषा के विकास का सही क्रम अनुक्रम क्या है, क्या है? तो आपको समझना है संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट, प्राकृतिक हिंदी और प्राचीन हिंदी और आधुनिक हिंदी। तो देखते हैं पाली, प्राकृत, जी हैं पाली और प्राकृत, देखिए ये सही हो जाएगा, पाली और प्राकृत। प्राकृत और हिंदी और पाली नहीं, हिंदी तो ये क्या है आपकी प्राचीन हिंदी है और आरंभिक हिंदी है। अगर इसका क्रम नहीं बने तो प्राचीन हिंदी और आरंभिक हिंदी अकेली हिंदी आए तो ये इधर ही रहेगा लास्ट में, प्राचीन हिंदी और प्रारंभिक हिंदी की जगह अकेला हिंदी आए तो दोनों जगह चल जाएगा, तो ये आपका गलत हो जाएगा। अपभ्रंश, पाली, प्राकृतिक हिंदी ये आपका गलत हो जाएगा क्योंकि ये इसके में नहीं है, क्योंकि पाली इधर है, अपभ्रंश बाद में है।
फिर हिंदी, पाली, अपभ्रंश, तो आपका यह भी गलत हो जाएगा, पाली के बाद प्राकृत है, तो आपका क्रम हो जाएगा पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और हिंदी। क्योंकि आप दोबारा से देखते हैं, आज आपने याद होने वाला है बिल्कुल ये, फिर कभी नहीं देखना पड़ेगा। संस्कृत, पाली, प्राकृत, ठीक है, प्राकृत के बाद है आपकी अपभ्रंश, अवहट्ट, प्राचीन हिंदी और आरंभिक हिंदी। तो इसका आपका सही ए आंसर। प्रश्न क्रमांक देखते हैं बीसवां और लास्टवा है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन है? किस विषय का वर्णन है? तो आपको ये देखना है, संघ की भाषा का, उच्चतम न्यायालय की भाषा का, ठीक है, और आपकी पत्राचार की भाषा का, हिंदी के विकास के लिए निर्देश। तो आपके जो तीन सौ इक्यावन है संविधान में, उसमें दिया गया है हिंदी के विकास के लिए निर्देश। डी सही आंसर हो जाएगा। तो आप की जो भी तैयारी चल रही है उसके लिए आपको रिवीजन करना है या फिर आपको एमसीक्यू लगाना है, ये क्लास आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगी, क्योंकि ये बेसिक जानकारी है। किसी भी चीज़ की आप तैयारी करें जिसमें हिंदी आती हो, ये आपको बेसिक जानकारी होना अति आवश्यक है। तो ऐसी ही वीडियो प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।